हेलो एवरीबॉडी, सभी साथियों को राम राम, नमस्ते, हाय हेलो, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूं आप सभी ठीक ठाक होंगे, तंदुरुस्त होंगे। दोस्तों, CTET वालों के लिए एक ताज़ा नया नोटिस आया है, अभी अभी आया है। यदि आप जाना चाहते हैं किस प्रकार की अपडेट इस नोटिस में आई है और आखिरी मौका किस प्रकार का मिला है, यदि आप ये चीज़ें जानना चाहते हैं तो आप इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका साथी राजेश, स्वागत करता हूं इस वीडियो में और आपके अपने YouTube channel knowledge TV desi taau पर। कैसे हैं आप सभी दोस्तों? इस चैनल पर हर रोज़ आपके लिए एक या दो वीडियो जॉब या जॉब से जुड़ी जानकारी पर मैं लेके आता रहता हूं, जो आपके लिए कहीं ना कहीं हेल्पफुल ज़रूर होता है। तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि कोई भी इंपॉर्टेंट वीडियो या इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आपकी मिस ना हो। तो दोस्तों देख लेते हैं CTET के बारे में नई अपडेट क्या आई है, ताज़ा अपडेट क्या आई है। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं 16 तारीख का ये नया नोटिस है, ठीक है। और आपका जो एग्ज़ाम होना था पहले 5/7/2020 को संडे के दिन 112 सीटी, ठीक है। अब क्या है, ये एग्ज़ाम आपका 31 जनवरी 2021 को होना है संडे के दिन 135 सीटी में, ठीक है। इन्होंने क्या था, 7 तारीख से आपको चांस दिया था कि आप अपना CTET का एग्ज़ाम सेंटर अपडेट कर सकते हैं। तो यहाँ पे दोबारा से मौका दे दिया गया है, एक आखिरी मौका, क्योंकि सरकार चाहती है, केंद्र सरकार चाहती है कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इसमें अपीयर हों और किसी भी वजह से कोई बच्चा ना रहे। तो यहाँ पे 17 तारीख से 26 तारीख तक दोबारा मौका दे दिया है, 17 नवंबर से लेकर 26 नवंबर के बीच में जो बच्चा अपना एग्ज़ाम सेंटर चेंज कर करना चाहता है, और आपको करना भी चाहिए। हो सकता है अब आपके एग्ज़ाम सेंटर आपके होम टाउन के ज़्यादा नज़दीक कोई दे दिया हो, ठीक है। तो आपको अब एक आखिरी मौका दिया है CTET का एग्ज़ाम सेंटर अपडेट करने का या फिर चेंज करने का। आप ये अपना एग्ज़ाम सेंटर फ्री में चेंज कर सकते हैं CTET की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाके, ठीक है दोस्तों। तो ये एक अपडेट थी दोस्तों जो आपके साथ Share करनी थी। यदि आप अपना एग्ज़ाम सेंटर चेंज करना चाहते हैं तो आप CTET की ऑफिशियल वेबसाइट पर 17 तारीख से चेंज कर सकते हैं और कोशिश की जाएगी कि आपको आपके होम टाउन के नज़दीक ही सेंटर दिया जाए, लेकिन किसी कारण कोई दिक्कत आती है तो आपका सेंटर उन जो 3 या 4 सेंटर भरोगे उससे बाहर भी जा सकता है। तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही। आपको वीडियो कैसी लगी है Like और Comment करके ज़रूर बताइएगा, और ये वीडियो आपने यहाँ तक देखी, आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आप सभी का समय शुभ रहे।